हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ व्रत में बनने वाली बहुत इजी और बहुत टेस्टी रेसिपी। आपने खीर तो बहुत बार बनाकर खाई होगी, इस बार आप मेरे तरीके से इस पुडिंग को बनाकर ट्राई करें, जो कि हम व्रत में बनने वाले चावल से ही बनाएँगे और ये बहुत आसानी से बन भी जाती है और सबको खाने में बहुत पसंद आती है। इसके लिए यहाँ पर मैंने काउ मिल्क लिया है एक लीटर, आप चाहें तो कोई भी मिल्क ले सकते हैं। इसमें मैंने चार चम्मच समा के चावल धोकर भिगोकर ऐड किए हैं, कंटिन्यू चलाते हुए पका लेंगे। उसके बाद हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने हाफ़ कप शुगर लिया है। अब इसको हम इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद इसे कंटिन्यू चलाते हुए अच्छे से थिक कर लेंगे जब तक कि समा के चावल अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाते हैं और बिल्कुल हमारी जो ये पुडिंग है इसका टेक्सचर क्रीमी नहीं हो जाता है और इसमें हमें चा, चावलों का बिल्कुल भी दिखना नहीं चाहिए रेशा और हम इसको अच्छे से मेल्ट करते हुए पका लेंगे और चावल इसमें बहुत अच्छे से मेल्ट भी हो जाते हैं। इसमें आपको चावल दिखेगा भी नहीं, आप इसको कंटिन्यू चलाते रहिए नहीं तो ये जल सकती है। अब देखिए काफ़ी थिक होने लगी है। अब इसको हम ऐसे ही लगातार चलाते हुए पकाते रहेंगे और देखिए इसका टेक्सचर कितना क्रीमी हो गया है और ठंडे होने के बाद ये और भी क्रीमी हो जाएगी। अब हम इसको गैस बंद कर देते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं और जब थोड़ी ठंडी हो जाएगी तो ये और थिक हो जाएगी। देखिए थोड़ी ठंडी हो गई है और ये काफ़ी थिक होने लगी है। अब हम इसको एक सर्विंग प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। देखिए काफ़ी थिक हो गई है। इसको कंटिन्यू चलाते हुए रखेंगे ताकि इस पर ऊपर मलाई ना आए। अब देखिए हम इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब मैं इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। उसके बाद हम इसमें मिल्क पाउडर स्प्रिंकल करेंगे। अब मैं इसमें मिल्क पाउडर स्प्रिंकल करूँगी। आप इसे ज़रूर से बनाकर ट्राई करें। खाने में बिल्कुल पुडिंग जैसी लगती है। इसमें बिल्कुल भी आपको खीर का टेक्सचर नहीं आएगा। यकीन मानिए इसको आपको खाकर ऐसा लगेगा इनकी आप खीर खा रहे हैं। आपने समा के चावल की खीर तो बहुत बार खाई होगी, लेकिन एक बार इसको मेरी तरीके से बनाकर देखिएगा। इस तरह से बनाएँगे ना आप तो आपको बिल्कुल भी इसमें खीर का फ्लेवर नहीं आएगा, इसमें आपको पुडिंग का या रबड़ी का फ्लेवर आएगा। अब देखिए मैं इस पर मिल्क पाउडर स्प्रिंकल कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें कोकोनट पाउडर स्प्रिंकल करूँगी और आप इसको जैसे भी चाहे डेकोरेट कर सकते हैं। और इसमें अगर आप चाहें तो मिल्क पाउडर और मिल्क थिक कर कर भी इसके ऊपर पुडिंग की तरह ऐड कर सकते हैं और उससे और भी अलग टेस्ट आएगा। बट मिल्क पाउडर से भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और फिर इसके ऊपर कोकोनट पाउडर मैंने ऐड किया है और फिर अपने मन चाहे ड्राई फ्रूट से आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने इसको पम्पकिन सीड से डेकोरेट किया है। पिस्ते से ऐड कर सकते हैं। कोई भी, जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो आप इससे, उससे गार्निश कर सकते हैं। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। काजू बादाम जो भी या रोज़ पेटल या केसर जो भी आपको पसंद हो। और अब इसको मैं अच्छे से टैप कर दूँगी ताकि ये इसमें अच्छे से फिक्स हो जाए और इसमें इसका अच्छे से टेक्सचर चला जाए। और इसको मैं टैप कर दूँगी ऐसे स्पून से या स्पैचुला से आप इसको टैप कर सकते हैं।
और इसको आप फ्रीज़ कर सकते हैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए अगर आपको जल्दी खानी है, वरना तो आप इसे एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रीज़ करेंगे तो इसका टेक्सचर और भी बहुत अच्छा आएगा और ये बहुत अच्छी लगेगी खाने में। ठंडे होने के बाद बहुत अच्छी लगेगी। आप उसको पीसेस में भी कट कर सकते हैं, ठंडे होने के बाद इसके पीसेस बहुत ईजीली कट हो जाएंगे। अब इसके ऊपर मैं कोई भी ड्राई फ्रूट स्प्रिंकल करूँगी और फिर उसके बाद हम इसे कट करेंगे और मैं आपको इसके सर्व करके दिखाऊंगी कि कितने अच्छे और कितनी टेक्सचर इसका क्रीमी आता है और कितनी अच्छी लगती है खाने में। बिल्कुल पुडिंग के टेस्ट की लगती है और आपको ये बहुत अच्छी लगेगी। और इसमें मैंने कुछ भी ऐड नहीं करा है, ना तो इसमें मैंने पुडिंग पाउडर ऐड किया है और ये बिल्कुल फास्ट के लिए बनी है, बिल्कुल प्योर है। आप इसे ज़रूर से बनाकर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी और इस फास्ट पर आप इसे ज़रूर बनाएं। और मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। खाओ पियो मज़े करो, एंजॉय।